नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jardhari classes में। दोस्तों आज हम आपके लिए ला रखे हैं Uttarakhand exam model paper two, जो कि आपके यूके और यूकेपीएससी के पैटर्न पर आधारित है। यहाँ पे इस मॉडल पेपर में आपको टोटल 100 क्वेश्चन यहाँ पे कराए जाते हैं, जिनका टाइम दो घंटे का होता है। और यहाँ पे तो अभी आपको प्रत्येक क्वेश्चन एक्सप्लेन किया जाएगा, लेकिन उसके बाद जब आपको ये पेपर दिया जाएगा उसके बाद आपको खुद ये प्रैक्टिस करना है। ये आपका किस पर पैटर्न पर आधारित है, यूके और यूकेपीएससी पर, पर मतलब जैसा पेपर आपका बनता है। और जो अभ्यर्थी वीडियो VPDO या समूह की तैयारी कर रहे हैं या उत्तराखंड के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें सौ क्वेश्चन सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर बनता है, तो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रैक्टिस सेट है। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों तो शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से, लेकिन एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह है कि यहाँ पे प्रत्येक जो क्वेश्चन है उसके ऑप्शन भी मैं आपको यहाँ पे समझाता हूँ, तो इसलिए आपको सभी चीज़ें ध्यान से सुननी है और नोट करनी है, क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से यहाँ पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट जो मैं आपको यहाँ पे एक्स्ट्रा समझाने वाला हूँ प्रत्येक क्वेश्चन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आज का, आपका बंटी किस विद्या की रचना है? कहानी है, उपन्यास है, जीवनी है या आत्मकथा है? तो जो आपका बंटी है यह है आपका उपन्यास। बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। और आपका बंटी, कई बार ये क्वेश्चन बनता है कि ये किसकी रचना है, तो यह है आपका मन्नू भंडारी की रचना। अब मन्नू भंडारी की यहाँ पे कुछ अन्य रचनाएं, अन्य उपन्यास है, महाभोज हो गया, एक इंच मुस्कान, ये इनके कुछ प्रमुख उपन्यास है। आपका बंटी ये भी मन्नू भंडारी का एक प्रमुख उपन्यास है। तो ये सारी चीज़ें आपको बता रखी हैं हिंदी वाली सीरीज में। हिंदी का हम लगभग यहाँ पे 85% कोर्स कंप्लीट कर चुके हैं यूके ट्रिपल एस सी का जो सिलेबस है उसके आधार पर। तो जिसने अभी तक हिंदी की हमारी वीडियोस नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में आप जाके चेक कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। निम्न में से कौन सी बोली अथवा भाषा हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? तो यहाँ पे हिंदी के अंतर्गत जो बोली और भाषाएं आती है तो कन्नौजी भी यहाँ पे हिंदी के अंतर्गत आती है। बांगरू, बांगरू को हरियाणवी भी कहते हैं, ठीक है, कई जगह बांगरू या हरियाणवी भी लिखा आएगा, तो बांगरू को ही हरियाणवी कहा जाता है। अवधी भी आपकी हिंदी के अंतर्गत आती है, लेकिन जो तेलुगु है ये आपकी हिंदी के अंतर्गत नहीं आएगी। तो हिंदी में अभी सिर्फ ये वाला टॉपिक अभी बचा है फर्स्ट यूनिट का, इसको हम बहुत जल्दी अभी कवर कराएंगे, आपको टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे हिंदी बी डी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू का राइट आंसर हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर थ्री है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा विशेषण गुणवाचक है? अब देखो गुणवाचक विशेषण क्या होता है कि जो संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, दशा या स्थिति के बारे में बताते हैं। तो यहाँ पे देखो आठ, ये तो आपका संख्यावाचक है कि संख्या के बारे में बताता है। बहुत तो बहुत यहाँ पे प्रविशेषण होता है, प्रविशेषण की जगह कई बार बहुत आता है। जैसे वह सुंदर है, वह बहुत सुंदर है, तो सुंदर तो विशेषण है, लेकिन बहुत सुंदर है, जो विशेषण की भी विशेषता बतलाते हैं उनको प्रविशेषण कहते हैं। तो बहुत का प्रयोग प्रविशेषण में होता है। सुंदर, तो सुंदर क्या बता रहा है, गुणों के बारे में बता रहा है, उसका गुण कैसा, वो सुंदर है। तो सुंदर यहाँ पे क्या होगा आपका, गुणवाचक विशेषण होगा। और यह यह आपका सार्वनामिक विशेषण है, यानी यह वैसे सर्वनाम है, यह और वह संज्ञा की जगह जो प्रयोग हो रहे हैं, लेकिन अगर यह कहीं पे विशेषण की तरह प्रयोग होता है तो इन्हें कहते हैं सार्वनामिक विशेषण। ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझा रखी है हिंदी वाली सीरीज में। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का यहाँ पे सी ऑप्शन राइट आंसर है। यहाँ पे मैं प्रत्येक पॉइंट आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि अगर जहाँ पे आप भूल चुके हो और आपका साथ ही साथ रिवीजन भी इस प्रैक्टिस सेट के साथ हो सके। क्वेश्चन नंबर चार है यहाँ पे, ज्ञा किसके मेल से बना है? तो जो ज्ञा बना है यहाँ पे इसका ए ऑप्शन राइट आंसर है, जा और या के मेल से बना है आपका ज्ञा। अब देखो यहाँ पे एक और पूछा जाता है कि त्रा किसके मेल से बना है, तो त्रा आपका बना है यहाँ पे ता प्लस रा के मेल से। कई बार अच्छा भी पूछा जाता है, तो ये बना है होता है आपका का और सा के मेल से। और अगर सरा पूछा गया तो ये बना होता है आपका सा प्लस रा के मेल से। तो ये चारों आपको नोट करने हैं। और क्वेश्चन नंबर फोर का यहाँ पे ए ऑप्शन राइट आंसर होगा, जा और यहाँ के मेल से बनेगा ज्ञा। क्वेश्चन नंबर फाइव है यहाँ पे, संचार प्रक्रिया में प्राप्तकर्ता की प्रतिक्रिया को क्या कहते हैं? तो संचार प्रक्रिया में जो प्राप्त करता है, जो संचार को जिस तक सूचना पहुंच रही है उसकी प्रतिक्रिया, जब वो प्रतिक्रिया देता है, जब वो सूचना पढ़ लेता है और अपनी प्रतिक्रिया देता है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है फीडबैक। ए ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। फीडबैक का मतलब यही होता है दूसरों का आंकलन, यानी आपने किसी को समाचार पत्र दे दिया, यानी संचार या समाचार पत्र दे दिया, उसने वो पढ़ा, उसको अच्छा लगा बुरा लगा, तो उसने अपना क्या दिया, आंकलन बताया या अपना क्या दिया, फीडबैक दिया, तो इसी को कहते हैं आपका फीडबैक। और फीडबैक एक माध्यम है जिससे ये ज्ञात होता है कि जो श्रोता है या जो जिसको जिस तक हम संचार पहुंचा रहे हैं, सूचना पहुंचा रहे हैं, उसको संदेश समझ में आया या नहीं आया, उसको संदेश पसंद आया या नहीं आया, तो वो अपने फीडबैक के माध्यम से जब वो फीडबैक देता है अपना किसी भी समाचार पत्र पर या किसी भी संचार माध्यम पे, तो हमें ये पता चलता है फीडबैक से। तो संचार प्रक्रिया में प्राप्त करता है कि प्रतिक्रिया को कहते हैं आपका फीडबैक। ए ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर छह है यहाँ पे, जहां बिना कारण के कार्य का होना पाया जाए वहां कौन सा अलंकार है? अब देखो क्वेश्चन को अच्छे से समझो, जहां पे बिना कारण के कार्य का होना पाया जाए, तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो यहाँ पे राइट आंसर है उसमें होता है विभावना अलंकार। विभावना अलंकार का हमने एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल दिया था आपको, बिनु पद चलई सुनई बिनु काना, कर बिनु कर्म करई विधिनाना, यानी जो बिना पैर के चलता है, सुनई बिनु काना यानी बिना कान के भी सुनता है, कर बिनु कर्म यानी बिना हाथ के भी नाना प्रकार के क्या करता है वो कार्य करता है। तो जहां बिना कारण के कार्य का होना, यानी कोई कारण नहीं उसके पास, पैर उसके पास है नहीं फिर भी क्या कर रहा है, चल रहा है, कान है नहीं, मतलब कान के एक सुनने का कारण है ना, तो कान तो है नहीं फिर भी सुन रहा है, हाथ क्या करते हैं, कार्य करते हैं, हाथ है नहीं उसके पास फिर भी नाना प्रकार के वो कार्य कर रहा है। बिनु पर बिनु पद चलाई सुनाई बिनु काना, कर बिनु करम कराई विधि नाना है। तो ये है विभावना अलंकार का एक उदाहरण। और जहां पर बिना कारण के कार्य का होना पाया जाता है वहां पे होता है आपका विभावना अलंकार। सी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सात है यहाँ पे अवनि शब्द का विलोम है। तो अवनि शब्द का विलोम है यहाँ पे अंबर। सी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ है यहाँ पे चंद्रोदय में प्रयुक्त संधि है। देखो चंद्रोदय, तो इसका पहले संधि विच्छेद कीजिए आप, चंद्र धन उदय। तो देखो चंद्र यानी आ धन उदय, आ धन उ, तो जब आ धन उ बनता है तो क्या बनता है फिर ओ बन जाता है यहाँ पे, और आ धन उ ओ बनता है तो इसका मतलब वहां पे क्या होगा आपका, वहां पे होगी आपकी गुण संधि, यानी बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। गुण संधि में क्या होता है, जब आ के साथ उ मिलता है तो ओ बनता है, आ के साथ जब ई मिलता है तो ए बनता है, और आ के साथ जब री मिलता है तो अर बनता है। तो यहाँ पे चंद्रोदय में यानी चंद्रधन उदय, चंद्रोदय में कौन सी संधि है यहाँ पे, गुण संधि है। बी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर एट का यहाँ पे राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर नाइन है यहाँ पे कौन सा पर्यायवाची जल का नहीं है। पानी भी आपका जल का पर्यायवाची है, तोय और अंबु, लेकिन वारिद है जो यहाँ पे, यानी बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर है। वारिद यहाँ पे क्या है, जल का पर्यायवाची नहीं है। वारिद, वारिद किसका पर्यायवाची होता है, मेघ का, यानी बादल का पर्यायवाची होता है वारिद। और पानी के जो यानी जल के पर्यायवाची कौन कौन से हैं, देखो अगर वारी आ गया, वारिद तो जल का पर्यायवाची है, लेकिन वारिद इसमें बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। वारिद जल का पर्यायवाची है और वारिद किसका है, बादल यानी मेघ का पर्यायवाची है। जल के कुछ अन्य पर्यायवाची हैं, सलिल हो गया, नीर हो गया, तोय हो गया, अंबु, उदक, पया, ये सारे आपके जल के पर्यायवाची हैं जो आपको नोट करने हैं। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर। अनुपस्थिति में उपसर्ग है, तो अनुपस्थिति में उपसर्ग कौन सा, उपसर्ग जो पहले आता है और विसर्ग जो बाद में आता है, तो अनु है यहाँ पे अनुपस्थिति में उपसर्ग, यानी ए ऑप्शन क्वेश्चन नंबर दस का यहाँ पे राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है यहाँ पे कौन सा शब्द पुल्लिंग है। तो पुल्लिंग यहाँ पे कौन सा शब्द है, देखो आ, हमने आपको बताया कि पुल्लिंग के पुल्लिंग और स्त्रीलिंग की पहचान कैसे करनी है आपको वाक्य प्रयोग करके। तो मंजिल, देखो मंजिल गिर रही है यानी गिर रही है, स्त्रीलिंग का यहाँ पे क्या हो रहा है, बोध हो रहा है, तो मंजिल स्त्रीलिंग है। दीवार, दीवार गिर रही है या दीवार टूट रही है, दीवार बन रही है, ठीक है। मर्यादा, मर्यादा तोड़नी नहीं चाहिए, तोड़नी स्त्रीलिंग का बोध हो रहा है। दरवाजा खोलना चाहिए, ऐसा नहीं आ रहा कि दरवाजा खोलनी चाहिए, अगर खोलनी आता तब तो स्त्रीलिंग का बोध होता है, लेकिन दरवाजा खोलना चाहिए पुल्लिंग का बोध हो रहा है, इसका मतलब दरवाजा यहाँ पे क्या है, पुल्लिंग शब्द है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का यहाँ पे डी ऑप्शन राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर बारह है यहाँ पे, अधिसूचना का प्रकाशन कहाँ होता है? तो जो अधिसूचना है उसका प्रकाशन कहाँ होता है आपका? राजपत्र यानी गजट में। राजपत्र जब कोई भी केंद्र सरकार, राज्य सरकार या उनके अधिकारी क्या करते हैं, कोई भी सूचना को पारित करते हैं तो किसमें या किसमें उस अधिसूचना को वो प्रकाशन करते हैं उसमें उनको कहते हैं राजपत्र या गजट। यहाँ पे सोशल मीडिया के बारे में आपको पता है, फेसबुक, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, ये सारे सोशल मीडिया हो गए। तारपत्र, तारपत्र क्या होता है, एक प्रकार का संदेश पत्र होता है पहले, तो उसके उसको कहते हैं तारपत्र। और समाचार पत्र जो आप अखबार डेली पढ़ते हैं, और राजपत्र जिसमें अधिसूचना का प्रकाशन होता है। तो बहुत, बहुत ही महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है, अधिसूचना का प्रकाशन कहाँ होता है? राजपत्र यानी गजट में होता है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। निम्न में से कौन सा तुर्की भाषा का शब्द है? अब देखो तुर्की भाषा का शब्द कौन सा है यहाँ पे, तो ये है आपका जो कैंची यहाँ पे, यानी डी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर है। कैंची यहाँ पे तुर्की भाषा का शब्द है। अब यहाँ पे जो चार ऑप्शन इनके बारे में जान लेते हैं। चाय है यहाँ पे चीनी भाषा का शब्द, रिक्शा ये आपका जापानी भाषा का शब्द है, रिक्शा जापानी भाषा से लिया गया है। कमरा, कमरा आपका पुर्तगाली भाषा शब्द है, और जबकि कैंची है वो ये आपका कहाँ से है, ये है तुर्की भाषा का शब्द। तो चारों ऑप्शन आपके कवर हो गए यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर चौदह है यहाँ पे, निम्न में से हिंदी साहित्य के भक्तिकालीन युग में निर्गुण धारा के कवि थे। अब देखो जो भक्तिकालीन युग था हिंदी साहित्य का, उसमें दो तरह के कवि थे, निर्गुण धारा और सगुण धारा के। अब निर्गुण धारा और सगुण धारा में पहले अंतर समझिए आप। निर्गुण का मतलब निराकार, जिसका कोई गुण नहीं है, यानी निर्गुण धारा के जो कवि थे वो ये मानते थे कि यहाँ पे जो भगवान है वो क्या है, आ, मतलब उनका जन्म और मरण नहीं होता है, वो निराकार हैं, निर्गुण है। जबकि जो सगुण धारा के कवि थे वो ये मानते हैं कि भगवान का जन्म मरण होता है, उनको भोग हम चढ़ा चढ़ाते हैं, यानी राम का जन्म, कृष्ण का जन्म, तो ये कौन मानते थे, सगुण धारे के कवि। तो जो राम भक्त तुलसीदास और क्या है, मीरा किसकी भक्ति, कृष्ण की भक्ति, तो ये तो आगे सगुण धारा में। लेकिन यहाँ पे देखो जो कबीर दास हैं ये हैं आपके निर्गुण धारा के कवि। सी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर है। यानी अब देखो आप सीधी सी बात है, जिसने किसी भगवान की भक्ति की वो है सगुण धारा का कवि। मीराबाई श्री कृष्ण की भक्ति, सूरदास श्री कृष्ण रस खान, तुलसीदास ये सगुण धारा के कवि हैं, लेकिन कबीरदास यहाँ पे निर्गुण धारा के कवि थे। सी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। यह बैग सचिव महोदय तक पहुंचा हो, अर्थ के आधार पर वाक्य है। तो देखो अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं और यहाँ पे बताया गया है कि यह बैग सचिव महोदय तक पहुंचा हो, तो ये किस प्रकार का अर्थ के आधार पर वाक्य है, तो यह है आपका आज्ञावाचक। किसी को आप आज्ञा दे रहे हो कि यह बैग सचिव महोदय तक पहुंचा हो। अब प्रश्नवाचक में क्या होता है, तो वहां पे या तो प्रश्नवाचक जहाँ पे प्रश्न पूछने का बोध होता है, और इच्छावाचक जहाँ पे आपकी किसी को कुछ इच्छा है, यानी किसी को आप आशीर्वाद दे रहे हो, किसी को आप जैसे किसी को कह दिया कि आपकी लंबी आयु हो, तो ये क्या है, इच्छावाचक वाक्य है। तो अर्थ के आधार पर यहाँ पे ये आज्ञावाचक वाक्य है, यह बैग सचिव महोदय तक पहुंचाओ, यहाँ पे आज्ञा देने का बोध हो रहा है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ए ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सोलह यहाँ पे कि कृपण का विलोम शब्द। अब देखो पहले अगर कहीं पे विलोम शब्द पूछता है तो आपको पहले कृपण का अर्थ मालूम होना चाहिए, यानी जिसका विलोम पूछा जा रहा है उसका अर्थ आपको मालूम होना चाहिए। कईयों को कृपण का अर्थ मालूम ही नहीं होगा और वो सीधे यहाँ पे तुक्का लगा देंगे, तो ऐसा नहीं करना है। कृपण का अर्थ होता है लोभी या लालची। तो अब आप सिंपल से लगाते हो कि लोभी या लालची का विलोम क्या होता है, दानी होता है, और दानी का पर्यायवाची होता है उदार। तो कुल मिला के यहाँ पे क्या आ जाएगा, उदार हो जाएगा। बी ऑप्शन राइट आंसर है। कृपण का विलोम शब्द क्या है आपका, उदार है। बी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सोलह का राइट आंसर है। कृपण मतलब यहाँ पे कृपण से मतलब समझो जो लोभी लालची है, जो कंजूस है, और उदार का मतलब जो दान करता है, जिसको कोई लोभ नहीं है, कोई लालच नहीं है। अब यहाँ पे खर्चीला और फिजूल खर्ची ये बिल्कुल कोई ये अलग आगे बिल्कुल, ठीक है, ये आपके कृपण के विलोम नहीं है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है यहाँ पे, बोए पेड़ बबूल के आम कहाँ से होए, लोकोक्ति का अर्थ बताइए। तो बोए पेड़ बबूल के और आम कहाँ से होए, यानी हमने पेड़ तो मैंने बबूल के बोए तो आम कैसे होंगे, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या है यहाँ पे, तो इसका राइट आंसर है सी, यानी जैसी करनी वैसी भरनी, यानी जैसे तुम कर्म करोगे वैसे आप फल पाओगे। यानी आपने अगर बबूल बोया है तो आम कहाँ से होगा, होगा तो बबूल ही ना, तो बोए पेड़ बबूल के आम कहाँ से हो, यानी जैसे आपने कर्म किए, जैसे करनी, जैसे किया आपने, यानी बबूल का पेड़ बोया तो बबूल का ही पेड़ होगा, वैसी भरनी। तो सी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर सत्रह का यहाँ पे राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अठारह है यहाँ पे, माला फेरत जुग भया गया न मन का फेर, कर का मन का डायरी के मन का मन का फेर, उक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, शब्द रिपीट हो रहे हैं, मन का मन का मन का हो गया, और कहाँ पे मन का हो गया, लेकिन जहाँ पे शब्द दो या दो से अधिक बार आए लेकिन उनका जहाँ पे अर्थ अलग होता है वहाँ पे होता है यमक अलंकार। तो इसका सी ऑप्शन राइट आंसर आ जाएगा। लेकिन यहाँ पे आपको शब्दों को मैं समझाता हूँ कि कैसे ही इनका अर्थ है। अर्थ समझो इस जो यहाँ पे ये पंक्ति दी गई है, माला फेरत जुग भया, यानी माला फेरते फेरते जुग चला गया, बहुत ही समय बीत गया, गया ना मन का फेर, फिर भी आपके मन के अंदर का क्या नहीं हुआ, भाव नहीं बदला। तो कर का मन का डायरकी, यानी जो आपके हाथों में ये मन का ले रखा है, मन का का अर्थ यहाँ पे देखो, इस मन का का अर्थ है भी माला, मोती की जो माला आपने देखो ना, कई हाथों में माला लेके जब तब करते हैं। तो कर का मन का डारिके, यानी जो ये कर यानी हाथों में जो मन का यानी माला है उसको डाल दे, मन का मन का फेर। अब यहाँ पे मन का अर्थ क्या है? आपके दिमाग से, आपके मन से है, आपके अंतरात्मा से। तो ये है, इसका अर्थ मन है और इसका अर्थ मन का क्या अर्थ है? माला। मन का मन का फेर। तो अब आप समझ गए होंगे कि मन का का अर्थ यहाँ पे दो है, माला और मन से। तो इसीलिए यहाँ पे क्या है आपका यमक अलंकार है। सी ऑप्शन राइट आंसर है यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है यहाँ पे, बुराइयों से सदैव दूर रही है। इस वाक्य में रेखांकित शब्द, रेखांकित शब्द यहाँ पे बुराइयों, तो बुराइयों से सदैव दूर रही, इसमें आपको बताना है कि बुराइयों के में कौन सी संज्ञा है, समूहवाचक है, भाववाचक संज्ञा या व्यक्तिवाचक या जातिवाचक। अब देखो अगर यहाँ पे सिर्फ बुराई लिखा होता, बुराई से दूर रहे, तो बुराई तो एक क्या है, भाव। जैसे अच्छाई एक भाव, मतलब वो एक अच्छा आदमी है, सच्चाई, बुराई, ये एक भाव है। लेकिन यदि भाववाचक संज्ञा में बहुवचन का प्रयोग किया जाए तो वहाँ पे क्या हो जाता है, वो जातिवाचक हो जाता है। तो बुराई यहाँ पे भाववाचक संज्ञा है, लेकिन अब यहाँ पे आ गया बुराइयों, तो बुराइयों क्या है, एक क्या है आपका, कई बुराई की जाति हो गई बुराइयाँ, यानी उसमें बहुत सारी बुराइयाँ आ गई, तो इसलिए बुराइयाँ यहाँ पे क्या है अभी जातिवाचक संज्ञा है। एग्जाम में इसी प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि बड़ा सिंपल क्वेश्चन बन गया। अगर यहाँ पे बुराई से सदैव दूर रहिए, बुराई पूछा जाता है तो बड़ा सिंपल था, इसको कोई भी बता सकता, लेकिन बुराइयों यहाँ पे क्या है, बहुवचन आ गया, इसलिए ये जातिवाचक संज्ञा हो जाएगा। डी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण हैं। तो हिंदी वर्णमाला में अयोगवाह वर्ण कौन कौन से हैं? अनुस्वर और विसर्ग, यानी डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। अंग और आह, अंग है अनुस्वर और आ है विसर्ग, तो ये इन दो को क्या कहते हैं, अयोगवाह वर्ण कहते हैं हिंदी वर्णमाला में। बीस का यहाँ पे डी ऑप्शन राइट आंसर है। तो यहाँ पे हिंदी के बीस क्वेश्चन, ऐसे ही बीस क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे यूके ट्रिपल सी या यूके पीएससी के एग्जाम में, और शुरू के बीस क्वेश्चन हिंदी के होते हैं और फिर शुरू होता है अदर जीएस और उत्तराखंड। कई स्टूडेंट ये कहते हैं कि सर इसका पीडीएफ हमें कहाँ से मिलेगा, तो कुछ दिनों बाद हमारा जो ऐप है प्ले स्टोर में उत्तराखंड जनरल नॉलेज के नाम से हमारा ऐप है, प्ले स्टोर में आप सर्च कर सकते हैं उत्तराखंड जी के, वहाँ पे आ जाएगा उत्तराखंड जनरल नॉलेज के नाम से एस जी ग्रुप का ऐप, उसको आप डाउनलोड करके रखिए। उसी में ये आपको ये जितने भी आप model paper, model paper one हम आपको पूरा प्रैक्टिस सेट दे चुके हैं और मॉडल पेपर ये टू है, तो दोनों और आगे जितने भी मॉडल पेपर होंगे प्रत्येक वीक आपको एक मॉडल पेपर पूरा का पूरा सौ नंबर का कराया जाएगा दो पार्ट में। जैसे आज ये पार्ट वन है पचास नंबर और पचास नंबर का कल होगा, तो दो पार्ट में आपको एक वीक में कंप्लीट मॉडल पेपर दिया जाएगा। और कहाँ दिया जाएगा, उत्तराखंड जनरल नॉलेज ऐप हमारा प्ले स्टोर में आप सर्च कीजिए उत्तराखंड जी के सबसे ऊपर आ जाएगा।
क्वेश्चन नंबर इक्कीस है यहाँ पे, सोनपाल ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित की? सोनपाल जो कि परमार यानी पंवार वंश का चौबीसवां राजा था, जिसको सुवर्णपाल के नाम से भी जाना जाता है, और इसने अपनी राजधानी चांदपुरगढ़ से कहाँ स्थानांतरित की? बिलंग घाटी। जैसे कि आपको पता है कि जो पंवार वंश की उनकी प्रारंभिक राजधानी कहाँ थी? चांदपुरगढ़ थी। लेकिन सोनपाल जो कि चौबीसवां राजा था पंवार वंश का, उसने राजधानी स्थानांतरित कहाँ की? बिलंग घाटी। लेकिन उसकी एक पीढ़ी, मतलब उसकी जब संतानें हुई तो एक पीढ़ी तो यहीं बिलंग घाटी राजधानी रखी उन्होंने, और दूसरी जो पीढ़ी थी वो चांदपुर गढ़ में ही यहाँ पे राजधानी रही। तो फिर ये दो अलग अलग राजधानी यहाँ पे आगे बढ़ता गया वंश, और बाद में फिर से ये चांदपुर गढ़ में ही मिल गया था। और फिर बाद में अजय पाल ने राजधानी कहाँ स्थानांतरित की? श्रीनगर में स्थानांतरित की। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बाईस का सोनपाल ने अपनी राजधानी बिलंग घाटी में स्थानांतरित की। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बाईस की ओर। क्वेश्चन नंबर बाईस यहाँ पे यूनेस्को द्वारा फूलों की घाटी को विश्व धरोहर घोषित किया गया। तो यूनेस्को ने फूलों की घाटी को विश्व धरोहर घोषित किया 2005 में। बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर है। फूलों की घाटी जो राष्ट्रीय उद्यान है उसकी स्थापना उन्नीस सौ बयासी में हुई। कहाँ स्थित है आपका? चमोली में स्थित है और ये राज्य का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। फूलों की घाटी की खोज किसने की? ये क्वेश्चन भी कई बार बनता है। उन्नीस सौ इकतीस में फ्रैंक स्मिथ ने फूलों की घाटी की खोज की थी। तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट है जो आपको जरूर नोट करना है। तो क्वेश्चन नंबर बाईस का यहाँ पे बी ऑप्शन राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेईस यहाँ पे भेंकल ताल एवं ब्रह्मताल दर्शनीय स्थल स्थित है। तो जो भेंकल ताल और ब्रह्मताल है ये है आपका चमोली जनपद में स्थित। डी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है यहाँ पे अर्जुन पुरस्कार विजेता हर्षवंती बिष्ट का संबंध है। तो जो अर्जुन पुरस्कार विजेता है हर्षवंती बिष्ट, इनका संबंध है पर्वतारोहण से। बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। अब देखो स्पोर्ट्स से संबंधित एक ना एक क्वेश्चन बनता ही एग्जाम में। तो यहाँ पे कुछ प्रमुख sports women's and sports men's के नाम मैं आपको बता रहा हूँ जो कि किन किन खेलों से संबंधित है। हंसा मनराल है एक, काफ़ी इंपॉर्टेंट है हंसा मनराल, ये है आपकी भारोत्तोलन से संबंधित। तारा रावत, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तारा रावत इनका संबंध है क्रिकेट से। और एकता बिष्ट इनका संबंध भी है क्रिकेट से। मधुमिता बिष्ट, ये कई बार क्वेश्चन बन चुका है, मधुमिता बिष्ट इनका संबंध है बैडमिंटन से। और अरुण जखमोला का संबंध ये है आपका वॉलीबॉल खिलाड़ी हैं अरुण जखमोला। तो ये कुछ important sportsmans and sports womens थी जो मैंने आपको यहाँ पे बताई है, जो आपको जरूर नोट करनी है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है यहाँ पे उधम सिंह नगर का प्रसिद्ध चैती मेला किस मंदिर में लगता है? तो जो उधम सिंह नगर का चैती मेला है ये लगता है आपका बाला सुंदरी देवी मंदिर में। डी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पच्चीस का राइट आंसर है।
और ये मेला आपका जो ये जो मंदिर है बाला सुंदरी देवी मंदिर, ये आपका काशीपुर में स्थित है। और ये मेला यानी जो चैती मेला ये आपका चैत्र मास में लगता है, इसलिए इस चैती मेले को यानी जो उधम सिंह नगर का ये प्रसिद्ध चैती मेला है इसको बाला सुंदरी मेला भी कहते हैं, क्योंकि ये बाला सुंदरी देवी मंदिर में आयोजित किया जाता है। तो क्वेश्चन नंबर 25 का यहाँ पे C D option right answer है। क्वेश्चन नंबर 26 से यहाँ पे निम्न में से लामण गीत संबंधित है। तो लामण गीत है एक प्रकार का प्रेम या प्रणय गीत। सी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर है। आ, कुछ प्रेम और प्रणय गीत में आपको यहाँ पे और बता रहा हूँ, झमोले हो गया, चौफला हो गया, छौपति, छपेली, बाजूबंद, ये ये टॉपिक भी आपका कवर कर रखा है। उत्तराखंड के बहुत सारे टॉपिक कवर हो चुके हैं। और अगर आपने हमारी जो नए बच्चे हैं, जो नए इस प्रैक्टिस सेट के साथ जुड़ रहे हैं, तो उनको बता दूं कि हमारा यहाँ पे बिल्कुल फ्री ऑनलाइन कोर्स चलता है, जिसमें हमने 80 या 85% सिलेबस आपको उत्तराखंड का और 80% सिलेबस यूकेएसएससी के पैटर्न के आधार पर, सिलेबस के आधार पर हिंदी का कंप्लीट हम करा चुके हैं। तो उसमें जो ये लोकगीत हो गया, लोक नृत्य, ये भी सब वहाँ पे टॉपिक कंप्लीट हैं। तो लामण गीत एक प्रकार, एक प्रकार का क्या है, प्रेम या प्रणय गीत है। यहाँ पे सी ऑप्शन क्वेश्चन नंबर 26 का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 27 है यहाँ पे मेफिस लाइट नामक समाचार पत्र के संपादक कौन थे? देखो जो मेफिस लाइट नामक समाचार पत्र है ये निकला था 1845 में। कहाँ से निकला था? मसूरी से। और इसके संपादक कौन थे? John Legge. ए ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर 27 का। क्वेश्चन नंबर 28 यहाँ पे उत्तराखंड में सेंटर फॉर एरोमेटिक प्लांट्स स्थित है। तो centre for aromatic plants Uttarakhand में स्थित है आपका सेलाकुई में। सेलाकुई कहाँ है आपका? देहरादून में है। तो सेलाकुई के देहरादून में, सॉरी देहरादून के सेलाकुई में स्थित है आपका सेंटर फॉर एरोमेटिक प्लांट्स। और इसकी स्थापना कब की गई? 2003 में। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट, जरूर आपको नोट करना है, 2003 में इसकी स्थापना की गई। क्वेश्चन नंबर 29 है यहाँ पे राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो क्वेश्चन नंबर 29 का जो राइट आंसर है राज्यपाल करता है यहाँ पे राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति। और जो राज्य निर्वाचन आयुक्त होते हैं उनके कार्य क्या होते हैं? यहाँ पे जो ग्राम पंचायत होती है, नगर पालिका होती है, महानगर परिषद, तहसील, जिला परिषद, इनके चुनाव कौन कराता है? राज्य निर्वाचन आयोग या राज्य निर्वाचन आयुक्त, जिसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल के द्वारा की जाती है। क्वेश्चन नंबर 30 है यहाँ पे कुमाऊं के किस कमिश्नर के काल को कुमाऊं में ब्रिटिश शासन का स्वर्ण काल कहा जाता है? तो यहाँ पे जो कुमाऊं कमिश्नर थे Henry Ramsay. C option question number 30 का राइट आंसर है। हेनरी रैमजे के शासनकाल को कहा जाता है ब्रिटिश शासन का स्वर्णकाल कुमाऊं में। अब देखो हेनरी रैमजे, एक और क्वेश्चन बनता है हेनरी रैमजे संबंधित कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कुमाऊं कमिश्नर कौन था? तो ये था आपका हेनरी रैमजे। और ये जनता से काफी जुड़ा हुआ था और इसको कहा जाता है कुमाऊं का बेताज बादशाह और कुमाऊं में राजा राम जी के नाम से भी इसको प्रसिद्ध किया गया। तो यहाँ पे जो हेनरी रैमजे है इसी के शासनकाल को कुमाऊं का स्वर्णकाल कहा जाता है ब्रिटिश शासन का।
क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि जो ये प्रैक्टिस सेट है यानी जो मॉडल पेपर है ये आपको कहाँ मिलेगा, हमारे ऐप में मिलेगा। कुछ दिनों बाद हम मॉडल पेपर वन और मॉडल पेपर टू के साथ बहुत सारे वहाँ पे मॉडल पेपर प्रोवाइड कराएंगे आपको। तो ऐप आप जिन्होंने ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो वो ऐप को डाउनलोड करके जरूर रखें। उत्तराखंड जी के आप प्ले स्टोर में आप सर्च कर सकते हो, सबसे ऊपर आ जाएगा उत्तराखंड जनरल नॉलेज के नाम से एस जे ग्रुप का ऐप। तो उसी ऐप में ये सारे मॉडल पेपर आपको वहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे और खुद भी आपको प्रैक्टिस करनी है। देखो यहाँ तो मैं आपको प्रत्येक क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ ताकि आपको बहुत सारे क्वेश्चन आपके कवर हो सके, लेकिन उसके बाद आपको खुद ये सौ नंबर का प्रैक्टिस सेट और टाइमिंग का बहुत इशू होता है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट टाइमिंग पे ही कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि उनको टाइम मैनेज नहीं कर पाते हैं। तो आपने फिट बैठना है दो घंटे और दो घंटे में सौ नंबर का क्वेश्चन सॉल्व करना है जब वहाँ पे आपको प्रोवाइड किया जाएगा हमारे उत्तराखंड जनरल नॉलेज ऐप में। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है यहाँ पे, अमर शहीद श्रीदेव सुमन की पत्नी का नाम था। तो देखो यहाँ पे विजय लक्ष्मी और विनय लक्ष्मी में बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं। तो विजय लक्ष्मी नहीं है, विनय लक्ष्मी है यहाँ पे अमर शहीद श्रीदेव सुमन की पत्नी। और श्रीदेव सुमन के पिता का नाम क्या, पिता का नाम क्या था, हरिराम बडोनी था और माता का नाम था तारा देवी और पत्नी का नाम हो गया विनय लक्ष्मी। तो विजय लक्ष्मी में और विनय लक्ष्मी में आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है यहाँ पे, शिवालिक श्रेणी का प्राचीन नाम है। तो जो शिवालिक श्रेणी का प्राचीन नाम, नाम है यहाँ पे थर्टी टू का राइट आंसर है आपका ऑप्शन ए मैनाक पर्वत। शिवालिक श्रेणी का प्राचीन नाम क्या है, मैनाक पर्वत है। और शिवालिक श्रेणी को कहा जाता है बाह्य हिमालय या हिमालय का पाद भी इसको कहा जाता है शिवालिक श्रेणी को। और एक और चीज़ आपको नोट करनी है कि शिवालिक क्षेत्र और भाबर क्षेत्र को अलग करने वाली कौन सी फॉल्ट लाइन है, तो एच एफ एफ यानी हिमालयन फ्रंट गाल्ट, हिंदी में बोले तो हिमालयन अग्र सीमा, जो कि शिवालिक क्षेत्र और भाबर क्षेत्र के बीच फॉल्ट लाइन है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री यहाँ पे डॉक्टर यशवंत सिंह कटोच द्वारा निम्न में से कौन सी पुस्तक नहीं लिखी गई है। यहाँ पे आपको क्या बताना है, नहीं लिखी गई है कौन सी पुस्तक डॉक्टर यशवंत सिंह कटोच द्वारा। तो मध्य हिमालय का पुरातत्व ये डॉक्टर यशवंत कटोच द्वारा लिखी गई है, मध्य हिमालय की कला ये भी लिखी गई है और उत्तराखंड का नवीन इतिहास ये भी लिखा गया है। तो सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उत्तराखंड के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी ये किसने लिखी है, धर्मपाल सिंह मनराल ने। किसने लिखी है, डॉक्टर धर्मपाल सिंह मनराल द्वारा लिखी गई है उत्तराखंड के प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी। और बाकी ये तीनों बुकें आपकी या तीनों ले ये जो पुस्तकें हैं ये किसने लिखी है, डॉक्टर यशवंत सिंह कटोच ने लिखी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है यहाँ पे, उत्तराखंड से कितने राज्यसभा सदस्य चुने जाते हैं। तो उत्तराखंड से चुने जाते हैं तीन राज्यसभा सदस्य, यानी डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। अब देखो वर्तमान में राज्यसभा कौन कौन से उत्तराखंड से, तो प्रदीप टम्टा, अनिल बलूनी और नरेश बंसल, ये तीन राज्यसभा सदस्य हैं वर्तमान में उत्तराखंड से।
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, निम्न में से कौन सुमेलित, निम्न में से सुमेलित युग्म चुने। देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से ये चार ऑप्शन है ना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट करिए आप इनको। चारों ऑप्शनों में कौन सा ताम्रपात्र किस राजवंश से संबंधित है वो मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे। तो आपको सुमेलित करना है कि यहाँ पे राइट जो सुमेलित है वो कौन सा है, यानी सही कौन सा है। तो जो सोमेश्वर मंदिर ताम्रपात्र है ये पंवार वंश से सम्मिलित नहीं है, बल्कि जो सोमेश्वर मंदिर आपको बताया है अल्मोड़ा जनपद वाली सीरीज में, ये आपका अल्मोड़ा जनपद में है। और सोमेश्वर मंदिर का निर्माण किसने कराया? सोमचंद, जो कि चंद शासक हैं। तो सोमेश्वर मंदिर किससे संबंधित हो गया? चंद शासकों से ये ताम्रपत्र हो गया। उसके बाद बी ऑप्शन है हाटगांव ताम्रपत्र, ताम्रपत्र ये चंद वंश से संबंधित नहीं है, बल्कि ये है पंवार वंश से। ये भी आपको नोट करना है किस वंश से ये संबंधित है। अब देखो ये हाटगांव ताम्रपत्र ये पंवार वंश से कैसे संबंधित है, तो पंवार वंश वाली वीडियो में आपको बताया गया है कि जो राणा रानी कर्णावत कर्णावती थी पंवार वंश की, उन्होंने 1640 में माधो सिंह भंडारी, जो कि एक प्रसिद्ध सेनापति थे पंवार वंश के, माधो सिंह भंडारी को साक्षी बनाकर चमोली के हाटग्राम में हाटग्राम निवासी थे हटवाल नामक ब्राह्मण, उनको भूमिदान की थी और उसका विवरण मिलता है हाटगांव ताम्रपत्र में। तो कुल मिला के किससे संबंधित है? पंवार वंश से ये संबंधित है। उसके बाद सी ऑप्शन यहाँ पे पांडुकेश्वर ताम्रपत्र, तो जो पांडुकेश्वर ताम्रपत्र है ये आपका संबंधित है कार्तिकेयपुर राजवंश से, ना कि गोरखा से, कार्तिकेयपुर, ठीक है, कार्तिकेयपुर राजवंश संबंधित आपका पांडुकेश्वर ताम्रपत्र। और एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि पांडुकेश्वर ताम्रपत्र की भाषा क्या थी, यानी इसमें जो लेख लिखे गए हैं वो किस भाषा में है, तो संस्कृत भाषा में। ये क्वेश्चन एक बार बन चुका है एग्जाम में, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। पांडुकेश्वर ताम्रपत्र की भाषा क्या है? संस्कृत है। और ये किससे संबंधित है? कार्तिकेयपुर वंश से ये संबंधित है। अब डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का। यहाँ पे सुमेलित पूछा गया था ना, तो जो तालेश्वर ताम्रपत्र है ये भी आपका अल्मोड़ा में स्थित है और ये किस राज्य से संबंधित है? पर्वताकार यानी ब्रह्मपुर राज्य से। अगर राजाओं से पूछ ले तो पौरव राजाओं से संबंधित है, पर्वताकार राज्य से ये संबंधित है आपका तालेश्वर ताम्रपत्र। तो डी ऑप्शन। अब देखो चारों को एक बार रिपीट कर रहा हूँ। सोमेश्वर मंदिर ताम्रपत्र चंदवंश से है, हाटगांव ताम्रपत्र पंवार वंश से है, पांडुकेश्वर ताम्रपत्र आपका कार्तिकेयपुर राजवंश से है, नोट करने आपको, हाँ। और तामेश्वर तालेश्वर ताम्रपत्र आपका ये तो बिल्कुल सही है, पर्वताकार राज्य से। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है यहाँ पे, मेरी यात्रा ऐप का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया है? तीरथ रावत, त्रिवेंद्र रावत, सतपाल महाराज या हरक सिंह रावत। तो जो मेरी यात्रा ऐप है इसका शुभारंभ किया त्रिवेंद्र सिंह रावत ने, बी ऑप्शन, क्योंकि इस टाइम उस समय त्रिवेंद्र रावत वहाँ पे मुख्यमंत्री थे, अब तो वर्तमान में तीरथ रावत यहाँ पे मुख्यमंत्री है, लेकिन त्रिवेंद्र रावत ने किया मेरी यात्रा ऐप का शुभारंभ। और इस जो ये मेरी यात्रा ऐप है इसका मुख्य उद्देश्य क्या था, जो यात्री हैं, जो पर्यटक आते हैं उत्तराखंड में, उनको किसी प्रकार की परेशानी नहीं हो, किसी प्रकार की समस्याएं नहीं हो, तो इन समस्याओं को छुटकारा दिलाने के लिए मेरी यात्रा ऐप का शुभारंभ किया गया था। तो ये किसने शुरू किया, त्रिवेंद्र रावत ने। बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 36 का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 37 है यहाँ पे, वर्ष 2020 में उत्तराखंड के किस समाज सेवी को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो पद्म भूषण पुरस्कार वर्ष 2020 के लिए डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी को यहाँ पे सम्मानित किया गया पद्म भूषण पुरस्कार 2020 से, यानी इस 37 का सी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। अब पद्मश्री पुरस्कार, देखो पद्म भूषण तो मिल गया है किसको, डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी को पद्म भूषण 2020। पद्मश्री 2020 किसको प्रदान किया गया? तो ये किया गया दो व्यक्तियों को, कल्याण सिंह रावत और डॉक्टर योगी एरन। तो ये भी आपको जरूर नोट करना है। क्वेश्चन नंबर 38 यहाँ पे जून 2020 को हीरा सिंह राणा यानी हिरदा का निधन हुआ है। वे थे पर्यावरणविद, राजनीतिज्ञ, लोक गायक या इतिहासकार। तो जो हीरा सिंह राणा थे ये एक प्रसिद्ध लोक गायक थे। सी ऑप्शन यहाँ पे 38 का राइट आंसर है। और 13 जून 2020 में हीरा हीरा सिंह राणा यानी हिरदा का यहाँ पे निधन हो गया। तो ये किस क्षेत्र से संबंधित है, यहाँ पे लोक गायक थे ये। सी ऑप्शन 38 का राइट आंसर है। और ये एक कुमाऊनी लोक गायक थे, ठीक है, ये भी आपको जरूर नोट करना है, कुमाऊनी लोक गायक थे हीरा सिंह राणा। क्वेश्चन नंबर उनचालीस यहाँ पे भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम किस राज्य में बनाया जाएगा? तो भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बनाया जाएगा उड़ीसा राज्य में। C option question number thirty nine का यहाँ पे राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चालीस की ओर। The year that changed India Vajpayee पुस्तक हाल ही में लॉन्च हुई, यह किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये पुस्तक यानी the year that changed India Vajpayee, ये पुस्तक लिखी है शक्ति सिन्हा ने। ए ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चालीस का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है यहाँ पे यंग इंडिया के संपादक थे। देखो यंग इंडिया जो पत्रिका थी, जो पत्र था, उसके संपादक थे यहाँ पे महात्मा गांधी। और कब इन्होंने इसका संपादन शुरू किया यंग इंडिया का? आठ अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को। और ये आपका एक अंग्रेजी पत्र था यंग इंडिया। अब देखो गांधी जी के कुछ महत्वपूर्ण पत्र है जो कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। एक है नवजीवन, क्या है नवजीवन, जिसका प्रकाशन सात सितंबर उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ और ये एक गुजराती पत्र था नवजीवन। उसके बाद यंग इंडिया आठ अक्टूबर उन्नीस सौ उन्नीस को अंग्रेजी पत्र था। और एक तीसरा था हरिजन, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा गया एग्जाम में। इसका प्रकाशन हुआ ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ तैंतीस को। तो ये तीनों आपको नवजीवन, यंग इंडिया और हरिजन, ये तीनों पत्र आपको नोट करने हैं, महात्मा गांधी द्वारा ये संपादित किए गए।
क्वेश्चन नंबर बयालीस यहाँ पे, भारत में समाचार पत्रों की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो जो भारत में समाचार पत्रों की स्वतंत्रता है वो है यहाँ पे संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक आ से संबंधित। अब देखो कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। एक है अनुच्छेद, मतलब देखो प्रेस की स्वतंत्रता तो आपको मिल गई, आप अपने विचारों को शेयर कर सकते हैं, इस अनुच्छेद के तहत प्रेस की स्वतंत्रता आपको मिल गई, समाचार पत्रों की स्वतंत्रता। लेकिन अनुच्छेद उन्नीस टू ये कहता है कि यदि अभिव्यक्ति और विचारों को जो आदान प्रदान है, स्वतंत्रता है जो आपको प्रेस की, उचित प्रतिबंध लगाने का अधिकार है सरकार को, ये संविधान में कहा गया है। क्योंकि अगर आप जो विचार अपने आदान प्रदान कर रहे हैं, जो आपको अभिव्यक्ति मिल रही है, यदि उससे भारत की सुरक्षा और संप्रभुत्व को खतरा है या न्यायालय की आप अवमानना कर रहे हो, तब आपको यहाँ पे उन अनुच्छेद उन्नीस दो के तहत यहाँ पे क्या होगा, आप पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। मतलब आपको स्वतंत्रता तो है प्रेस की, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप उससे भारत की सुरक्षा और संप्रभुत्व पर कुछ खतरा आ रहा है या आप न्यायालय की अवमानना कर सकते हो। तो अनुच्छेद उन्नीस दो में आप पर प्रतिबंध लगाया जा सकता है। और एक और पॉइंट है अनुच्छेद उन्नीस वन, इसमें क्या कहा गया है, इसमें कहा गया है कि आपको संघ या संस्था बनाने की स्वतंत्रता है, यानी आप कोई ग्रुप बना सकते हो, कोई संघ बना सकते हो, वो किसमें कहा गया है, अनुच्छेद उन्नीस एक में कहा गया है। तो ये कुछ प्रमुख अनुच्छेद मैंने आपको बताए जो आपको जरूर नोट करने हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है यहाँ पे, निम्न में से कौन संविधान सभा की प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे? तो इनमें संविधान सभा के प्रारूप समिति के जो सदस्य नहीं थे वो थे जवाहरलाल नेहरू। बाकी ये तीनों यानी doctor K M Munshi, N Gopal Swami Iyengar और डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ये तीनों संविधान सभा की प्रारूप समिति के सदस्य थे। और प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, कई बार ये भी बनता है क्वेश्चन, तो अंबेडकर, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। और संघ शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे, वो थे जवाहरलाल नेहरू। क्वेश्चन नंबर चवालीस यहाँ पे, भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप कहाँ स्थित है? तो भारत में सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है आपका सांची में स्थित है। और ये सांची कहाँ है आपका, एमपी यानी मध्य प्रदेश में। और इस सांची के बौद्ध स्तूप का, यानी जो भारत का सबसे बड़ा बौद्ध स्तूप है सांची स्तूप, इसका निर्माण किसने कराया, तो वो कराया अशोक ने। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस यहाँ पे, ओ पी ई सी यानी ओपेक, इसको ओपेक भी कहा जाता है सीधे, ओ पी ई सी, इसका मुख्यालय स्थित है। तो ओ पी ई सी का मुख्यालय आपका वियना, जो कि ऑस्ट्रिया में पड़ता है, ऑस्ट्रिया, ठीक है, वियना में स्थित है आपका ओपेक यानी ओ पी ई सी का मुख्यालय। अब ये ओपेक यानी ओ पी ई सी क्या है, तो इसकी फुल फॉर्म है organisation of the petroleum exporting countries, यानी जो पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज है उनका एक क्या है, ये ग्रुप है, इनका एक ऑर्गेनाइजेशन है। और इसमें कितने देश हैं, तेरह देश। वैसे इसमें पहले टोटल चौदह देश थे, लेकिन दो हज़ार अट्ठारह में कतर को इस ऑर्गेनाइजेशन से बाहर किया गया और इसकी स्थापना यानी OPEC की स्थापना कब की गई? 1960 में की गई। तो OPEC क्या है आपका? पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्री का एक संघ है, जिसका मुख्यालय कहाँ है आपका? वियना यानी ऑस्ट्रिया में स्थित है। क्वेश्चन नंबर छियालीस यहाँ पे काचिन पहाड़ियाँ भारत की किस देश के साथ सीमा का निर्माण करती है? तो काचिन पहाड़ियाँ यहाँ पे भारत और म्यांमार के बीच सीमा का निर्माण करती है। बी ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छियालीस का राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा एक सुपर कंप्यूटर नहीं है? तो सैंतालीस का यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन सी, फ्लोक पंद्रह यहाँ पे सुपर कंप्यूटर नहीं है। बाकी के थ्री, क्रे थ्री, ठीक है, साइबर दो सौ पाँच और परम। अब देखो जो परम है ये परम सिद्ध भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर, ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट कर दो आप, नोट आपको जरूर करना है। भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है? परम सिद्ध, ठीक है। और विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर कौन सा है? तो वह है फुगाकू। कौन सा है? फुगाकू। और ये कहाँ का है आपका? जापान का है। विश्व का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर फुगाकू, जो कि जापान का सुपर कंप्यूटर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर अड़तालीस की ओर। भारत में खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम कब पारित हुआ? तो भारत में खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम पारित हुआ दो हज़ार छह में और लागू हुआ ये दो हज़ार ग्यारह में। क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन नाइन है यहाँ पे, पश्चिम तटीय मैदान गोवा से केरल के मध्य किस नाम से जाना जाता है? तो गोवा से केरल के मध्य ये जाना जाता है आपका मालाबार के नाम से। बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर है। अब देखो यहाँ पे मैं आपको जो पश्चिम तटीय मैदान है उनके बारे में बताता हूँ। यहाँ पे गुजरात से लेकर और महाराष्ट्र तक ये आपका जाना जाता है काठियावाड़ के नाम से। यहाँ पे आप इस फोटो को देख सकते हो, मैप के माध्यम से अच्छे से मैं बता रहा हूँ यहाँ पे आपको। फिर यहाँ पे महाराष्ट्र से लेकर और गोवा तक ये जाना जाता है आपका कोंकण तट के नाम से, और गोवा से लेकर कर्नाटक कर्नाटक तक ये जाना जाता है आपका केनरा तट के नाम से, और कर्नाटक से लेकर केरल तक या कई बार गोवा से लेकर सीधे केरल तक इसको बोलते हैं मालाबार तट। तो गोवा से लेकर केरल तक या कई बार कर्नाटक भी आ सकता है, तो यह जाना जाता है आपका मालाबार तट के नाम से। और केरल तमिलनाडु से लेकर और यहाँ तक आंध्र प्रदेश तक ये आपका कोरोमंडल कोरोमंडल तट के नाम से जाना जाता है, जबकि आंध्र प्रदेश से लेकर पश्चिम बंगाल तक ये डेल्टा क्षेत्र के नाम से जाना जाता है। तो ये जो तट तटीय मैदान है आपको जरूर नोट करने हैं, सारी डिटेल्स मैंने आपको मैप के माध्यम से बता दी है। क्वेश्चन नंबर पचास है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा कर अप्रत्यक्ष कर नहीं है? देखो प्रत्यक्ष कर दो प्रकार के कर होते हैं, प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर क्या होता है यहाँ पे, जो डायरेक्ट आप किसको देते हो, ये जो प्रत्यक्ष कर है ये योग्य संस्थाओं और व्यक्तियों या कंपनियों द्वारा लिए जाते हैं, कंपनियों द्वारा दिए जाते हैं, यानी सरकार इनसे डायरेक्ट लेती है, जो योग्य कंपनियां होती है, संस्थाएं होती है, और ये सीधा सरकार को क्या करते हैं, भुगतान करते हैं। तो यहाँ पे जो प्रत्यक्ष कर है वो है निगम कर।
तो ए ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा, क्योंकि प्रत्यक्ष कर है निगम कर, इसलिए यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा कर अप्रत्यक्ष कर नहीं है। तो निगम कर यहाँ पे क्या है, अप्रत्यक्ष कर नहीं है, ये एक प्रत्यक्ष कर है। अब देखो अप्रत्यक्ष कर को समझाते हैं आपको, ये क्या होता है, ये डायरेक्ट किससे लिया जाता है, अंतिम उपभोक्ता से लिया जाता है। जैसे वस्तु और सेवा कर हो गया जीएसटी, या एक्साइज ड्यूटी कर हो गया जो उत्पाद पर लगता है। यदि आप देखो ये है यहाँ पे ऑप्शन एक्साइज ड्यूटी कर, यदि आप किसी चीज़ का उत्पादन कर रहे हो तो जो कर आपसे लिया जाएगा उसको कहते हैं एक्साइज ड्यूटी। बिक्री कर, आपने किसी सामान की क्या कर दी, बिक्री कर दी, लेकिन आपको थोड़ी पता चल रहा है कि आप टैक्स दे रहे हो सरकार को उससे, लेकिन उससे भी कुछ ना कुछ टैक्स जा रहा है सरकार को, यानी ये अप्रत्यक्ष रूप से लिया जाता है, ये डायरेक्ट आप सरकार को नहीं दे रहे हो। जबकि प्रत्यक्ष कर में आप डायरेक्ट सरकार को देते हो कर, बड़ी बड़ी जो कंपनियां देती हैं, निगम कर होता है वो कंपनी पर लगने वाला वो आयकर होता है, जो कि एक प्रत्यक्ष कर है। तो अब आपको कर, प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर अच्छे समझ में आ गया। सेवा कर, बिक्री कर, एक्साइज ड्यूटी ये आपका अप्रत्यक्ष कर है, जबकि निगम कर जो कि कंपनियों की आय पर लगाया जाता है ये आपका प्रत्यक्ष कर है। तो दोस्तों आज हमने ये जो मॉडल पेपर टू था इसका पार्ट वन हम यहाँ पे लेके आए, जिसमें पचास क्वेश्चन आपको कराए, क्योंकि सौ क्वेश्चन कराना पॉसिबल नहीं है, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और इतना लगातार दो घंटे तक बोलना, क्योंकि चालीस पैंतालीस मिनट की वीडियो तो यही होती है और लगातार दो घंटे तक बोलना गला भी ख़राब हो जाता है। तो दो पार्ट में हम इसको लेके आएंगे डेली, पार्ट वन आज हो गया और पार्ट टू इसका यानी इक्यावन से लेकर सौ क्वेश्चन आपको कल कराए जाएंगे। और ये प्रैक्टिस सेट मॉडल पेपर आपको कहाँ मिलेगा, हमारा उत्तराखंड जनरल नॉलेज ऐप में मिलेगा। उत्तराखंड जी के आप प्ले स्टोर में सर्च कीजिए और सबसे ऊपर आ जाएगा उत्तराखंड जनरल नॉलेज नॉलेज के नाम से एस जे ग्रुप का ऐप, वहाँ से आप उसको इंस्टॉल कीजिए और वहाँ पे कुछ दिनों बाद आपको ये सारे मॉडल पेपर प्रोवाइड किए जाएंगे। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको ये प्रैक्टिस सेट पसंद आया और आपको इस सीरीज़ हमारी कैसी लग रही है प्रैक्टिस सेट मॉडल पेपर वाली, तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। मिलते हैं दोस्तों इसके, इसके पार्ट पार्ट टू में, तब तक के लिए धन्यवाद।